बाई आज 26 जन्वरी है, चलो टीवी देखते, कुछ अच्छा प्रोग्राम आया होगा हाँ लगा ना फिर बनकर बनकर वो टीवी क्या हुआ बाई? मुझे टीवी नहीं देखना आज के बाद साला रेसिस टीडियाट बॉक्स लेकिन हुआ क्या ये तो बताओ भाई अच्छा लगा फिर, दिखाताओ तुझे इंडियान आड्स का रेसिजम लेकिन जैसे ही हम अपने से खुबसूरत लोगों को देखते हैं तो पता चल ही जाता है लेकिन अब दुखी मत रहिए गोरा होने के अपने सपने को अब सच करने का वक्त आ गया है मेरा सिर्फ इतना ही कहना है कि चाहिए वो कट्री न हो या प्रियंका वो अपने टैलेंट के वज़े से सक्सेस्फफल हुई है स्किन कलर के वज़े से नहीं आई बड़ी शान पट्टी करने वाली हर लड़के की एक गल्फरेंट हुआ करते थी मगर मेरी नहीं शायद मुझ में वो अट्राक्शन नहीं था एक्चुली मेरे चहरे में ही कमी थी मेरा चहरा काफी डाक था और साथ में पिंपल ये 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 ऐसे लोग होते जो चंद पैसे के लिए अपने चहरे पर कोईला क्या गोबर मलकर भी फोटो किछने के लिए रेडियो हो जाते मैं पहला काला था ये क्रिम लगा ते में गरा हो गया चुपकर सुवर की ओलाद एक नाग भेने वाला चोटा बच्चा भी पेचान लेगा तु कौनसी भी ब्यूटी प्रोड़क्ट आड उठा के देख ले उसमें कुछ चीजे तुझे हमेशा कॉमन मिलेगी पहले तो एक मेकप की हुई डार्क लड़की दिखाते जो दुखी होती है बैगराउंड में साड म्यूजिक बासता रहता है उसको कोई चपरासी की नौकरी तक नहीं देता क्यों? क्योंकि वो काली है ना फिर राचानक से एक उसकी चुडेल सहली प्रकट हो जाती है वो उसको एक बंदर की टट्टी वाली क्रीम लाके देती है फिर वो क्रीम लगाने के बाद वो लड़की साथ दिनों में इतनी गोरी हो जाती है कि उसकी स्कीन चमकने लगती है गाव के बच्चे उसके स्कीन के रोष्णी में पढ़ाई पूरी कर सकते ये लड़की इतनी खुबसूरत बन जाती है साथ दिन में कलेक्टर बन जाती है आठवे दिन कंपणी की CEO बन जाती है नवे दिन एस्टोनोड बन जाती है दसवे दिन प्लूटो ग्रह पे जाके किसी एलियन के साथ कैंडियला डिनर करके आती है इसकी मा की कंट्रोल भाई कंट्रोल नई क्या समझ के क्या रखा है यार इतनी देट सक्सेस मिल दी क्या किसी को रुला देते हो यार तुमें हडवाले नई नई शान्त भाई शान्त आप मेंसे कही लोगों ने इस काली बिल्ली को टीवी पे जरूर देखा होगा ये देवी लोगों को हाईट बड़ाने वाली जड़ी बूटी बेचती है काश भाईवान ने तुझे बनाया ही नहीं होता फिर ये हाई हिल्स बेहन कर तु रोज टीवी पे लोगों का सर तो नहीं खाती बेखुफ औरत तुझे इतना क्या अपने हाईट पे गुरूर है तु तो पिछका हुआ अंगूर है और तेरा होने वाला पती लंगूर है अबे तुझे फ्रेंजोन कर दिया रहे सडेले मच्छर की सडेली टटी जा तुझसे कटी आप लोगों को क्या लगता है यह लंबी हाइट होने से लोग सक्सेस्फुल बनते और एक घंटा बनते जिंदगी में लंबी हाइट होने का सिर्फ एक फाइदा है क्या आप दरवाजे की उपर वाली कुंडी खोल सकते हो और वेसे भी वो सिस्टीम अब रिपलेस हो चुका है अगर आपके पास टैलेंट है ना तो चाहे आप लंबे हो छोटे हो या मेरियम हाइट के हो आपको सक्सेस मिलनी ही मिलनी है और एसे बंदर किसी कॉलेज के सामने एक तपरी खोलकर यही फ्रेंशिप बैंड बेस्ते हुए नजर आएंगे लिख के ले लो तुझे पता एसी एर्स बनाने वाले कंपनियों का कोई दोश नहीं है प्रॉब्लेम तो हम में है हमें बच्पन से सिखाया जाता है कि बेटा दूप में मत जाओ काले पर जाओगे साइकल चलाओ वरना हाइट नहीं बढ़ेगी एसी कई और चीज़े हमसे कही जाती है इससे होता यह है कि जो लोग काले है या नाटे है वो लोग अपने आप में किसी तरह की कमी महसूस करने लगते जिससे उनका confidence लो पड़ जाता है फिर यह लोग जब टीवी पे ऐसी घटिया beauty products की या body growth की air देखते है तो इन्हें एक आखरी उमीद नजर आती है और वोग खरीद लेते इसी वज़े से इन फाल्तू कमपनियों का धंदा चलता है मुझे इन कमपनियों के product पे कोई doubt नहीं है शायद कोई product आपको गोरा बना भी दे या आपकी height बड़ा भी दे लेकिन क्या आपका रंग और body की size सच में matter करती है चाहे इनसन काला हो या गोरा, लंबा हो या नाटा, मोटा हो या पतला हर एक इनसन जिंदगी में हर एक चीज़ पा सकता है अगर उसमें talent है और वो चीज़ हासिल करने की काबिलियत है और एसी काबिलियत पाने के लिए तुमें किसी फालतू product की जरुरत नहीं पड़ेगी बस अपने काम पे ध्यान दो, मंजिल जरुर मिलेगी और जब एसी सोच देश का हर एक इनसन रखेगा ना, तब जाके अपना देश बदलेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए, तो लाइक, शेर और सास्काइब ठोक दीजे मैं फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ जेहिंद होगी सारी रिपोर्ट है होश वही, मत भोश नहीं, हेटर्स मेरे सारे बेहोश कहीं, उनमें है जलन आक्रोश वही, कुछ काम करने का चोश नहीं, जिस वक्त वो गर पे सो रहे थे, हम सिम्यदारियों को ढो रहे थे, जब हमको मिली सक्सेस की टॉफी, वो फोन पकड़ के जान पूच कर अंचाने में अपना आपा को रहे थे